अपने बेटे हमें परेशान कर रहे हैं, प्रताड़ित कर रहे हैं, मेरा जीना हराम कर दिया। यही उनसे हमने थाने में कंप्लेन किया, कोई सुनवाई नहीं हुई। हर जगह हमने कोशिश की लेकिन कोई सुनवाई नहीं।
रुपया न जाने रीत प्रीत, ना ही जाने हित प्रीत, और रुपया के खातिर जान चल जाई चाहे बाप मतारी होई। अब नमस्कार, मैं हूं सत्यानंद स्वामी और आप देख रहे हैं Satyaa Express. बहुजन समाज पार्टी के मुखिया बहन कुमारी मायावती फिर से स्टंट ले ली है, लेकिन उसी बीच में एक बहुत ही बड़ी और बुरी खबर आती है कि सुल्तानपुर के पूर्व सांसद की पत्नी अपने ही बेटों के ऊपर आरोप लगा रही हैं कि उनको उनके बेटे ही जान से मार देंगे। स्क्रीन पे दिख रही हुई तस्वीर ये जयभद्र की पत्नी है। उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार चार तक बसपा के सांसद रहे सुल्तानपुर के जयभद्र सिंह की पत्नी लगातार अपने बेटों पे आरोप लगा रही है कि उनकी जो संपत्ति है उनको हड़पना चाहते हैं। मेरे प्यारे साथियों, मैं एक पहले लाइन बोला हूं कि रुपया न जाने रीत प्रीत, ना ही जाने हित मित, और रुपया के खातिर जान चल जाई चाहे बाप मतारी हो। ये कविता ठीक बैठती है आशा सिंह के ऊपर, जो जयभद्र सिंह की पत्नी है, लगातार अपने बेटों के ऊपर आरोप लगा रही हैं कि उनकी ही संपत्ति को हड़पना चाहते हैं, उनकी ही संपत्ति के लिए लड़ाई कर रहे हैं। आशा सिंह अब परेशान है, बार बार प्रशासन के पास जा रही हैं, बार बार गुहार कर रही हैं कि कम से कम उनके बेटों से उनसे निजात मिल सके। इतना तक कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी से उन्होंने गुहार लगा दिया है कि योगी महाराज हमारी रक्षा करिए, हमें सुरक्षा दीजिए, क्योंकि हमारे ही बेटे मुझे जान से मार देंगे। जब आशा सिंह से टीवी नाइन के पत्रकार ने सवाल पूछा कि आपके कितने बेटे हैं, तो उन्होंने बताया कि हमारे तीन बेटे हैं, एक रवि भद्र, मणिभद्र और शशि भद्र। शशि भद्र फिलहाल बीजेपी के साथ है और रवि भद्र मणिभद्र के ऊपर लगातार आरोप लगा रही है कि ये घर में घुस करके हमारे साथ हाथापाई करते हैं, मारपीट करते हैं और इसके बाद लगातार परेशान भी कर रहे हैं। मेरे प्यारे साथियों, इस चीज़ को मैं समझाना चाहता हूँ। दुनिया में बहुत ही ऐसी चीज़ें हैं जिसको समझना बड़ा मुश्किल है। जिस बेटों को माँ बाप ने पाल पोस कर बड़ा किया, वही बेटे आजकल अपनी माँ को सिर्फ संपत्ति के खातिर परेशान कर रहे हैं। आशा सिंह का कहना है कि मेरा लखनऊ में भी आवास है और गुड़गांव में भी आवास है और बनारस में भी आवास है। फिलहाल ये बनारस के सारनाथ इलाके में रहती हैं और थाना सारनाथ बार बार जा रही हैं कि कम से कम हम अपने बेटों से रक्षा पा सके। कोर्ट में मुकदमा भी करा दिया है, है कि इनके बेटे से इनको जान का खतरा है। और पैसे रुपए की तो बात छोड़िए, जिस घर में रहती हैं उस घर में भी इनका जीना दूभर है। फिलहाल ये अपने बच्चों से दूर रह रही हैं, अकेले हैं। पत्रकार ने पूछा कि क्या आपकी बेटी भी है, तो उन्होंने कहा कि काश अगर बेटी होती तो मेरे दिल के दर्द को समझती, काश अगर बेटी होती तो कम से कम मैं मेंटली डिस्टर्ब ना होती। साथियों, माँ बाप जिन बेटों को पाल पोस कर बड़ा करते हैं, उन्हें नया सपना देते हैं, बड़े बड़े सपने दिखाते हैं कि बेटा पढ़ लिख कर तुम ये करो वो करो, लेकिन जब बड़े बेटे हो जाते हैं तो उसके बाद माँ के साथ ऐसी करतूत करते हैं कि फिर माँ से ही सवाल पूछना पड़ता है। अब ये माँ आशा सिंह लगातार अब परेशान है। अब बेटे को संपत्ति तो देंगे ही, तीनों बेटों का हिस्सा है, लेकिन उन संपत्ति के खातिर रवि भद्र और मणिभद्र लगातार आशा सिंह को परेशान कर रहे हैं। अब बहन कुमारी मायावती के ऊपर भी सवाल लोग खड़े कर रहे हैं कि क्या आपके सांसद की पत्नी का हालत इतना खराब है, ये अपने बच्चों से परेशान है, क्या बहन जी इनकी सुनवाई नहीं कर सकती? मेरे प्यारे साथियों, फिलहाल वो सत्ता में योगी आदित्यनाथ जी हैं और योगी आदित्यनाथ की सरकार से लगातार ये आवाज़ दे रही हैं, आवाज़ लगा रही हैं, प्रशासन से बार बार गुहार कर रही हैं कि इनके बेटे से उनको निजात मिल सके। उनके बेटे लगातार इनको परेशान कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जब उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार चार के बीच में जयभद्र सिंह यानी इनके पतिदेव बसपा से सांसद हुआ करते थे सुल्तानपुर के, तब इन लोगों की धौंस हुआ करती थी, बड़े बड़े चर्चे होते थे। लेकिन अब परेशानी का सामना है। फिलहाल इस दुनिया में जयभद्र सिंह जी नहीं है और अपने बेटियों का करतूत नहीं देख पा रहे हैं। अगर काश वो जिंदा होते तो इस माँ का हाल बुरा नहीं होता। जो माँ बार बार गुहार कर रही है कि हमारे बेटे ही हमें परेशान कर रहे हैं, फिर योगी जी से भीख नहीं मांगनी पड़ती। ये बार बार कहती हैं, कह रही हैं कि योगी जी अपने माँ की रक्षा बहुत मन से करते हैं, अपने माँ की देखभाल की करते हैं और एक बेटा है तो अपने माँ की सेवा भी करते हैं, तो इसलिए उनसे गुहार है कि कम से कम हमारे बेटे से इनकी रक्षा की जा सके। ये आशा सिंह जी अपने पूरे कमरे में पूरे कमरे में सीसीटीवी कैमरा लगा रखी है। क्यों? कि कम से कम इनके साथ कोई गलता गलती ना हो सके, कोई इनके साथ ज़बरदस्ती ना कर सके और ये परेशान ना हो जाए। इसलिए ये डर रही हैं कि कल आने वाले समय में इनके साथ कुछ भी हो सकता है। फिलहाल bsp के सांसद की पत्नी का ये बुरा हाल उनके बेटे ही कर रहे हैं, ना कि कोई और। अब ये सोच लीजिए, एक सांसद की पत्नी का ये हाल है तो और लोगों का क्या होगा। फिर या फिर भी हम उन बच्चों से कहना चाहेंगे जो अपने माँ बाप को मानते हैं, अपने माँ बाप से बहुत प्यार करते हैं, उनसे यही कहेंगे कि फिर बड़े होने के बाद जब उम्र की दहलीज पे पहुंच जाए तो माँ बाप को इतनी सराखों पे बिठा लेना कि माँ बाप कहें कि एक पैदा किया तो हमने हीरा और में श्रवण कुमार। बाकी आपकी राय, शुक्रिया।